हेलो एंड हाय एवरीवन, स्वागत है फिर से एक नए वीडियो के साथ। और दोस्तों आज का इस वीडियो में हम ग्रामीण डाक सेवक GDS RECRUITMENT का बारे में बात करेंगे। और ये GDS जो आपका डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट का है, जो कि पोस्ट ऑफिस में आप डाक सेवक तो देखा होगा, उन्हीं का recruitment चल रहा है। दोस्तों यहाँ पर टोटल पोस्ट दिया गया है 44,228, ये ऑल इंडिया रहेगा, हर एक स्टेट के लिए, हर एक कैटेगरीज के लिए यहाँ पर पोस्ट दिया गया है। मैं डिटेल डिस्कस करेंगे। और दोस्तों ये जो आपका class 10 पास का है, सिर्फ class 10 पास, और आपको एग्जाम देने का जरूरी नहीं है, नो एग्जाम रिक्वायर्ड। आप ऑनलाइन बस फॉर्म फिल कीजिएगा, उधर से ही सिलेक्शन हो जाएगा। दोस्तों इसका ऑनलाइन फॉर्म फिल डेट है ना ऑलरेडी शुरू हो चुका है 15 जुलाई 2024 को, और ये 5 अगस्त 2024 को इसका लास्ट डेट होगा। 5 अगस्त तक, उसका मतलब है आपके लिए थोड़ा कुछ समय बचा है, आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। दोस्तों कुछ लोगों ने मुझे स्पेशल रिक्वेस्ट किया था GDS RECRUITMENT का बारे में, तो इसलिए मैं वीडियो लेके आया है। दोस्तों तो हम डिस्कस करेंगे GDS आखिर ये क्या-क्या होता है, इसमें क्या-क्या पोस्ट रहता है, जो कि आपको मैंने बता दिया है। अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर सकते हैं मेरे चैनल को। मैं हूं आपका अपना Local Teacher Modi sir. Now let's begin. Now दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले हम देखते हैं कि, अ, अरे हर एक स्टेट में आपके लिए अलग-अलग पोस्ट दिया गया है। सपोज मैं एक एग्जांपल के तौर पे बता दूं, मैं जूमिंग भी कर दे रहा हूँ यहाँ पर। आंध्र प्रदेश सबसे पहले ऊपर वाला में देख लीजिएगा, आंध्र प्रदेश हो गया, असम यहाँ पर देख लीजिएगा, लैंग्वेज दिया गया है तेलुगु, आसामीज यहाँ पर, और अनरिजर्व कैटेगरीज ओबीसी, एससी और एसटी ऐसा करके economic weaker section, PWD, A B C D करके यहाँ पर बहुत कैटेगरीज दिया गया है। और टोटल नंबर ऑफ पोस्ट हर एक स्टेट के लिए, सपोज आंध्र प्रदेश के लिए टोटल हो गया आपका 1355। तो वैसे ही यहाँ पर आप जूमिंग करके या आप स्क्रीनशॉट लेके या आप डाउनलोड करके देख लीजिएगा, मैं शॉर्टकट में बता दे रहा हूँ। और जो अरुणाचल प्रदेश के लिए होने से वो डायरेक्ट नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में आएंगे, ये वाला आपका 21 नंबर में होगा। इंग्लिश और हिंदी होगा, और जो हमारा लोकल लैंग्वेज होगा, तो कोई भी अरुणाचल प्रदेश का एक डायलॉग आपको जानना जरूरी है। हो गया आपका, आ, टोटल नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पर दिया गया है। और एसटी के लिए भी बहुत सारा दिया गया है, 330 88 है यहाँ पर। और टोटल फोर्स है अरुणाचल प्रदेश के लिए 1158 है। और बाकी स्टेट के लिए आप जूमिंग करके यहाँ पर देख लीजिएगा, या आप स्क्रीनशॉट लेके या आप पीडीएफ फाइल को डाउनलोड करके देख लीजिएगा। और टोटल पोस्ट है, मतलब यहाँ पर सभी का प्लस करने का बात यह होता है आपका 44,228, ये वाला हो गया। उसका मतलब है हैवी recruitment चल रहा है डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट के अंदर में। तो ऑलराइट दोस्तों, ऑनलाइन फॉर्म फिल आप जल्दी कीजिएगा। तो नेक्स्ट में देखते हैं। सबसे पहले दोस्तों आप ये जानना है ग्रामीण डाक सेवक GDS क्या होता है। दोस्तों जो पोस्ट ऑफिस में जो पोस्ट, अ, ऑफिस को चलाता है ना दोस्तों, ज़्यादातर रूरल एरिया में, ग्रामीण का मतलब होता है रूरल, डाक सेवक का मतलब होता है वही ये डाक का जो हेल्पर्स वगैरह होता है, ठीक है। तो इसे हम शॉर्ट में GDS कहता है। तो उन्हीं, अ, GDS में आपका ब्रांच पोस्ट मास्टर होगा, जिसे हम शॉर्ट में बीपीएम कहता है। और फिर ब्रांच पोस्ट मास्टर का एक असिस्टेंट रहेगा, जो कि आपका असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर होगा। फिर इसके लिए आप, अ, फिर नेक्स्ट में होगा आपका डाक सेवक। ये तीन कैटेगरीज यहाँ पर ग्रामीण डाक सेवक के अंदर में देखने को मिलेंगे, branch post master, assistant branch post master और डाक सेवक। अगर आप ऑनलाइन फॉर्म फिल करते हैं तो ये तीन कैटेगरीज में आपको किस में दिया जाएगा वो सिलेक्शन प्रोसेस वाला ही बताएंगे दोस्तों।
तो आई होप ये क्लियर हुआ होगा। ग्रामीण डाक सेवक GDS मतलब है इसके अंदर में ब्रांच पोस्ट मास्टर हो गया और जो हेड रहेगा पोस्ट ऑफिस का, इसके बाद जो असिस्टेंट रहेगा, इसके बाद फिर डाक सेवक रहेगा। तो इसका नेचर ऑफ जॉब भी अलग अलग है, वो भी हम देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आप ऑनलाइन फॉर्म फिल डेट को देख लीजिएगा, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट। पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना है, रजिस्ट्रेशन करने के बाद आप ऑनलाइन फॉर्म सबमिट करना है। मतलब एक बार रजिस्ट्रेशन करेगा फिर आप फर्दर सबमिशन करते जाएगा, आपका डॉक्यूमेंट्स फिलअप करेगा, फिर आपका पेमेंट पेमेंट में जाएगा, पेमेंट सेक्शन में, एंड आफ्टर डेट आपका फॉर्म सबमिशन हो जाएगा, जो कि आपका फिफ्टीन जुलाई से शुरू हुआ था और फाइव अगस्त तक कंप्लीट होगा। ठीक है, मतलब लास्ट डेट है आपका फाइव अगस्त। फिर आपके लिए करेक्शन और एडिट और करेक्शन विंडो भी ओपन होगा, जो कि आपका सिक्स अगस्त से लेके आपका एट अगस्त तक करेक्शन विंडो रहेगा। मतलब क्या है, आप फॉर्म फिल करते समय कुछ भी गलती कर लेता है तो आपके लिए एक मौका दिया जाता है करेक्शन करने का, जो कि आपका आ, सिक्स अगस्त से लेके एट अगस्त तक, मतलब सिक्स सेवन एट तीन दिन का आपको टाइम दिया जाएगा, उसमें आपको करेक्शन करना है। नहीं आफ्टर डेट आपका जो है वो फाइनल रह जाएगा, फिर सिलेक्शन प्रोसेस में चला जाएगा, क्योंकि इसमें कोई एग्जाम नहीं होता है। और यहाँ पर सबसे पहले आपको ये जानना जरूरी है, service condition and brief job profile and residence and accommodation. मतलब है जो सर्विस आपने जैसे कि डाक आप मिल गया तो आपका जो जॉब प्रोफाइल कैसा होगा, मतलब क्या काम करना पड़ता है यहाँ पर। Application must clear understand that applicants, मतलब आप एप्लीकेंट्स हो गया तो क्लियर अंडरस्टैंड, आपको ये समझना जरूरी है कि GDS are not regular employees of department and their emoluments and allowance and other entitled are not at par the central government employees. जो भी एप्लीकेंट सेलेक्ट हो जाएंगे GDS में, तो ये आप नहीं सोचना है कि आप जो रेगुलर एम्प्लॉय नहीं है, सेंट्रल गवर्नमेंट का जो एम्प्लॉय होता है उस, उसका जैसे ये नहीं रहेगा। आप प्योरली वो डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट यही इसका अंदर में ही होगा, ये सेंट्रल गवर्नमेंट से कोई रिलेटेड नहीं होगा। एंड ग्रामीण डाक सेवक कंडक्ट एंड एंगेजमेंट रूल्स 2020, मतलब उसका डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट का कुछ रूल्स है 2020 इसके अंदर में आपको जो जॉब प्रोफाइल दिया गया है, जो आपका नेचर ऑफ जॉब हो गया, जो आपका recruitment प्रोसेस हो गया, वो सब है, और जो आपका सैलरी वगैरह, ठीक है, उसके अंदर में। अगर आप इस GDS में सिलेक्शन हो जाता है तो मिनिमम आपको पर डे में फोर आवर्स टू फाइव आवर्स काम तो करना पड़ेगा, minimum four to five hours a day. और जब आप 65 इयर्स होगा, आपका उम्र अगर आप 65 इयर्स तक हो जाएंगे तो आपका ये GDS है ना वो नहीं रहेगा, मतलब है आप यहाँ में रिटायर हो जाएगा। एमोलूमेंट्स एंड अलाउंसेस, मतलब आपको सैलरी कैसे मिलेंगे। GDS are paid emoluments in form of time related continuity Time related continuity allowances TRCA which carry annual increase rate of 3% subject to fulfillment of condition as given in the GDS rule. जो GDS rule में दिया गया है उस हिसाब से आपको TRC के तहत आपको सैलरी मिलेंगे और एनुअली आपका 3% इंक्रीज होगा अगर आप इसमें सिलेक्शन हो जाता है तो। TRCA मतलब टाइम रिलेटेड कंटिन्यूटी अलाउंसेस, ठीक है। तो ये आपका डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट गवर्न करता है, इसका सैलरी वगैरह वो सब ही आपको ये करेगा उस हिसाब से ही होगा, उस रूल्स के हिसाब से होगा। और यहाँ पर देख लीजिएगा इसका टी आर सी ए मतलब सैलरी स्लैब, अगर आप B P M branch post master अगर आप मिलता है तो आपको ट्वेल्व थाउजेंड से लेके twenty nine twenty nine thousand three hundred eighty rupees, twelve thousand to twenty nine thousand three hundred eighty rupees आपका सैलरी होगा उस अंदर में। और अगर आपको A B P M assistant branch post master या आप डाक सेवक मिलता है तो आपको ten thousand to twenty four thousand four hundred seventy rupees होगा, ठीक है। तो आई होप ये क्लियर हुआ होगा, मतलब इसका सैलरी कैसे होगा, मतलब जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़, जो सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ उसका सैलरी जैसे नहीं होगा, पहले ही मैंने बता दिया है। और एजुकेशन क्वालिफिकेशन है आपका class 10 पास है, ठीक है। तो class 10 पास वो आप, अ, सर्टिफिकेट वो सब वगैरह अपलोड करना है फॉर्म फिल में, और आपको कुछ नहीं करना है, एग्जाम देने का ज़रूरी नहीं है, मतलब there is no exam, no exam का ज़रूरी नहीं है। आपका सिलेक्शन प्रोसेस जो आपका उस हिसाब से ही होगा according to G D S rule. I hope ये क्लियर हुआ होगा दोस्तों। अब ये है कि एग्ज़ाम तो यहाँ पर नहीं होगा, तो आपको सिर्फ ऑनलाइन अप्लाई करना है। आप अपना मोबाइल से, आप अपना लैपटॉप से, कहीं से भी आप अप्लाई कर सकते हैं ब्राउज़र ओपन करके। आप ये कैसे, अ, अप्लाई करना है थोड़ा सा मैं आपको दिखा देता हूँ, आप, अ, अपना से कर लेना और शायद आप जानता भी होगा, और इसका डिटेल भी आपको डाउनलोड करके देख लेना।
तो दोस्तों अगर आप आपका पास लैपटॉप है या आपका मोबाइल फ़ोन है तो आप ब्राउज़र ओपन कीजिएगा और ब्राउज़र में आपका GDS ऑनलाइन एंगेजमेंट या GDS recruitment 2024 या आप, अ, Indian post recruitment 2024 GDS, अ, टाइप करने से आपको मिल जाएंगे। और ये इंटरफेस में आने के बाद, ये डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट आने के बाद यह आपको इंटरफेस ऐसे कुछ देखने को मिलेंगे। 44,228 टोटल पोस्ट है। और स्टेज 1 में पहले क्या करेंगे, आप पहले रजिस्टर करेंगे, अपने आप को पहले रजिस्टर करना है। आपका email ID, mobile number, Aadhaar card वो सिंपली डाल के पहले रजिस्टर करना है। वो क्रिएट होने के बाद आप फिर अप्लाई ऑनलाइन में चले जाएंगे, जो कि आपका डिटेल्स डालेंगे और अपना डॉक्यूमेंट सबमिट करेंगे। फी पेमेंट करने के बाद अगर आपका पास कुछ ग्रीवेंसेस है तो आप ग्रीवेंसेस में क्लिक करने के बाद आप क्वेश्चन कर सकते हैं, ईमेल कर सकता है। कैंडिडेट कॉर्नर्स में आप नोटिफिकेशन में अगर जाएंगे तो आपको डिटेल एडवर्टाइजमेंट को मिलेंगे, पीडीएफ फाइल को डाउनलोड करके देखिएगा डिटेल में। और रजिस्ट्रेशन में आप रजिस्ट्रेशन पहले करेंगे, फिर अप्लाई ऑनलाइन स्टेज 2 में देखिएगा जो अभी मैंने बता दिया है। तो सेम चीज़ है, ये नीचे में भी दिया गया है कैंडिडेट कॉर्नर में। फिर फी पेमेंट में आप देखिएगा आपका फी पेमेंट हुआ कि नहीं, उसका पी स्टेटस को आप चेक कर सकता है। अगर स्टेटस में ठीक है तो आपका ऑनलाइन सबमिट हो चुका है उसका मतलब। अगर आप रजिस्ट्रेशन में जाएंगे तो आपको कुछ इस प्रकार देखने को मिलेंगे, जो कि आपका डिटेल्स डालने को मिलेंगे, अ, mobile number 10 digit, email ID, applicant names वगैरह। और यहाँ पर आप कैप्चा डाल के सबमिट करेंगे तो आपका अकाउंट क्रिएट होगा, फिर आप अप्लाई सेक्शन में जाएंगे। I hope दोस्तों ये तो क्लियर हो गया होगा। ब्राउजर में आप आराम से कुछ से कर सकते हैं, लैपटॉप में कीजिएगा, लैपटॉप में करने से ज़्यादा आसान। Bye, take care and study well. मिलते हैं अगले वीडियो में।